अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं एक नया वीडियो जिसमें हम बात करने वाले हैं HMO यानी HORTICULTURE MINERAL OIL के बारे में। कब HMO का इस्तेमाल किया जाता है, क्यों किया जाता है और इसके क्या फ़ायदे हैं, ये सब हम आपको बताने वाले हैं। बने रहे हमारे साथ, चैनल को SUBSCRIBE और लाइक शेयर ज़रूर करना। कब HMO का इस्तेमाल होता है? HMO की स्प्रे हम उस वक्त कर सकते हैं जब पेड़ डोरमेंट स्टेज से बाहर आने लगता है, एक्टिव होने लगता है, या हम ये कह सकते हैं कि जो बड्स हैं इनमें स्वेलिंग स्टार्ट हो जाती है, वही प्रॉपर टाइम होता है HMO spray करने का। HMO की स्प्रे क्यों की जाती है? HMO की स्प्रे हम इसलिए करते हैं क्योंकि ये हमारे पेड़ को इंसेक्टिसाइड, एकेरिसाइड एंड ओविसाइड जैसी बीमारियों से महफूज रखता है। HMO एक environment friendly, non toxic, non phytotoxic, biodegradable organic product है, यानी ये किसी किस्म का जहरीला नहीं होता है, न ही हमारे पेड़ पौधों की ग्रोथ पर किसी किस्म की रुकावट या कोई मुज़िर असर, मुज़िर असर डालता है। ये आसानी के साथ <clears throat> ज़मीन में घुल जाता है। HMO की स्प्रे करने से हमारे पेड़ की खाल के ऊपर जो कीड़े या इनके अंडे होते हैं, जैसे San Jose scale, European red mite, woolly aphids और भी बहुत सारे हैं, इन सब को सफोकेशन की मदद से ख़त्म करता है, यानी घुटन होने की वजह से मार डालता है। जानते हैं HMO की Dosage क्या है। एक litre HMO oil हम 50 लीटर पानी में मिलाकर इसकी स्प्रे कर सकते हैं। सीधे साधे अल्फाज में हम ये कह सकते हैं कि 2 litre HMO 100 litre पानी में मिलाकर इसकी स्प्रे कर सकते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी। चैनल को SUBSCRIBE करना, लाइक और शेयर करना भी ना भूलना। Thank you.